नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो हम देखने वाले हैं ट्रिपल सी एग्जाम से रिलेटेड कुछ कंप्यूटर के इम्पॉर्टेंट प्रश्न जो कि इस परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो सारे के सारे इम्पॉर्टेंट प्रश्न हैं और हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहले हम दस क्वेश्चन देखेंगे, इसके अगले पार्ट में हम बाकी के दस क्वेश्चन देखेंगे। तो पहले हम टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आगामी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं और पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो अच्छे प्रश्न हैं और अच्छे लेवल के प्रश्न हैं, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है, नॉलेजेबल वीडियो है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न और हम डिटेल के साथ सारे प्रश्न पढ़ेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम रिलेट कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। डिजिटल घड़ी में कौन सा कंप्यूटर पाया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है mini computer, micro computer, super computer या मेन फ्रेम कंप्यूटर। तो जो डिजिटल घड़ी होती है जो कि हम हाथ में पहनते हैं, उसमें कौन सा कंप्यूटर पाया जाता है? तो उसमें माइक्रो कंप्यूटर पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, जो माइक्रो कंप्यूटर होता है वो डिजिटल घड़ी में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किया था चार्ल्स बेबेज ने, नॉर्मन बोरलॉग ने, शिव अद्दुरई ने, जोसेफ मैरी ने। तो पंच कार्ड का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जो पंच कार्ड है ये रिकॉर्ड रखने के लिए, डिजिटल रिकॉर्ड रखने के लिए इसका यूज किया जाता है। पहले भी इसका यूज किया जाता था, तो काफ़ी बहुत पुराने से इसे यूज किया जाता है, पुराने समय से। तो इसका यूज लगभग 1775 के आसपास किया गया था पहली बार। तो सबसे पहले इसका प्रयोग किसने किया था? तो सबसे पहले इसका सर्वप्रथम प्रयोग जोसेफ मैरी ने किया था। तो पंच कार्ड का प्रयोग सबसे पहले जोसेफ मैरी द्वारा किया गया था। तो एक और नाम आता है हरमन हेलोरिथ, इनका भी पंच कार्ड से नाम जोड़ा जाता है, लेकिन इन्होंने बहुत बाद में 1890 के आसपास पंच कार्ड का प्रयोग किया था। इन्होंने पंच कार्ड का एक नया पंच कार्ड यानी कि बिल्कुल नवीनतम पंच कार्ड बनाया था जिसका प्रयोग किया था। लेकिन अगर सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग करने की बात करें तो जोसेफ मेरी ने सर्वप्रथम पंच कार्ड का उपयोग किया था। वहीं ये जो शिव अद्दुरई है इनका नाम उससे जोड़ा जाता है ईमेल से, जो रे टॉमलिंसन है जिन्होंने ईमेल का आविष्कार किया है, लेकिन कुछ लोगों का मानना है शिव अद्दुरई ने भी जो ईमेल है उसका आविष्कार बहुत पहले, लेकिन असल में जो पेटेंट है वो रे टॉमलिंसन के नाम है। तो ईमेल के आविष्कारक रे टॉमलिंसन माने जाते हैं, लेकिन इंडिया के जो शिव अद्दुरई थे इन्हें भी जो ईमेल है उसका आविष्कारक माना जाता है। चलिए तो अगला प्रश्न देख लेते हैं और पंच कार्ड के बारे में आप जान गए होंगे। पंच कार्ड का प्रयोग सर्वप्रथम जोसेफ मेरी ने किया था। अगर हलमर जो हरमन हेलोरीथ हैं वो भी अगर ऑप्शन में आता है और जोसेफ मेरी नहीं होता है तब आप हरमन हेलोरीथ को ही लगाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग जोसेफ मेरी ने किया था। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा, भारत का सबसे तेज कंप्यूटर है। ऑप्शन है परम, सिद्धार्थ, एका या उपरोक्त सभी। तो भारत का जो सबसे तेज कंप्यूटर है वो एका है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं परम और सिद्धार्थ आप जानते हैं, सिद्धार्थ जो कि पहला पर्सनल कंप्यूटर था और परम जो कि पहला सुपर कंप्यूटर था भारत का। लेकिन वहीं सबसे तेज कंप्यूटर की बात करें तो एका भारत का सबसे तेज कंप्यूटर है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न है तो वीडियो का आप लास्ट तक जरूर देखें। बफर से आप क्या समझते हैं? एक बफर टर्म है, ये किसमें यूज होता है या ये क्या है, इसे इससे हम क्या समझते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए देख लेते हैं, यह एक स्थायी स्टोरेज क्षेत्र है, ये रैम में होता है, यह डाटा स्टोर होता है, यानी कि यहाँ पर डाटा स्टोर होता है या उपरोक्त सभी। तो जो बफर है उससे हम ये सारे के सारे फैक्ट हैं, ये सत्य हैं, यानी कि यह एक स्थायी स्टोरेज क्षेत्र भी है बफर, और ये रैम में होता है। जो बफर होता है वो रैम में होता है, यह डाटा स्टोर होता है। यहाँ पर सबसे पहले डाटा जब जाता है तो सबसे पहले यहीं पर डाटा स्टोर होता है, और ये रैम में होता है, एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पर स्थायी रूप से मेमोरी स्टोरेज यहाँ पर किया जाता है। तो सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। उपरोक्त सभी जो बफर है वो एक स्थायी स्टोरेज क्षेत्र भी है, ये रैम में स्थित भी होता है और यह डाटा स्टोर यहाँ पर होता है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसमें हमने चार की बजाय पांच ऑप्शन डाले हैं ताकि और अच्छे से हम इसे समझ सकें। तो इनमें से कौन सा टर्म किसी के द्वारा किसी अन्य व्यक्ति के कंप्यूटर में अवैध रूप से उसके डाटा को एक्सेस करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो यदि कोई व्यक्ति किसी दूसरे के कंप्यूटर या किसी दूसरे के पर्सनल डेटा को छेड़खानी करता है या उसमें उसे एक्सेस करने की कोशिश करता है तो उसे हम हैकिंग के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, हैकिंग, उसे हम हैकिंग के नाम से जानते हैं। और एनालिस्ट और प्रोग्रामर स्पैमर की बात करें तो स्पैमर जो होते हैं, जैसे हम ईमेल होता है वहाँ पर स्पैम जो हमारे किसी भी काम के एसएमएस नहीं होते वो आते रहते हैं, तो उन्हें स्पैमर हम कहते हैं। और इंस्टेंट मैसेंजर जो कि ये व्हाट्सअप हो गया, टेलीग्राम हो गया, ये सारे के सारे जो ऐप हैं ये इंस्टेंट मैसेजिंग के उदाहरण हैं।
तो चलिए हैकिंग बिल्कुल सही हो जाएगा इसमें ऑप्शन कि जो एक ऐसा टर्म जिसके द्वारा किसी अन्य व्यक्ति के कंप्यूटर अवैध रूप से डाटा को एक्सेस करना हैकिंग कहलाता है। चलिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है यूनिक्स यूनिक्स एक सिस्टम है। तो यूनिक्स क्या है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है या एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है या एक मैसेजिंग ऐप है या एक कम्युनिकेशन पोर्टल है या एक नेटवर्क है, यानी कि ए नेटवर्क। तो यूनिक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये ओपन सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ओपन सोर्स सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि जो यूनिक्स है एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है और एक इसी के आधार पर एंड्रॉयड एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि फ़ोन में काम करता है, ये बिल्कुल उसी पर आधारित है जो यूनिक्स है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही है, यूनिक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है बूटिंग से आप क्या समझते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए है ये दो प्रकार की होती है। ऑप्शन नंबर बी कंप्यूटर को बंद करने की प्रोसेस है। Option number C output process है और option number D none of them, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो बूटिंग है क्या? तो बूटिंग एक ऐसा प्रकरण है जब हम किसी कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं, उसमें होने वाली प्रोसेस को हम बूटिंग के नाम से कहते हैं। और असल में अगर इसकी बात करें तो जो हार्ड डिस्क में डेटा होता है वो जब रैम पर लोड होता है, जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो उसे ही हम बूटिंग कहते हैं। तो ये दो प्रकार की होती है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि ये बूटिंग जो होती है वो दो प्रकार की होती है। यही ऑप्शन इसमें सत्य है, बाद बाकी सारे के सारे जो ऑप्शन है वो असत्य है, यानी कि ये इससे कोई भी रिलेटेड नहीं है। तो बूटिंग दो प्रकार की होती है, एक होती है वार्म बूटिंग, एक होती है कोल्ड बूटिंग। तो कोल्ड बूटिंग जैसे हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो जब प्रोसेस जो होती है कंप्यूटर स्टार्ट होने से पहले तो उसे हम बूटिंग कहते हैं। तो ये हो जाती है कोल्ड बूटिंग, यानी कि हम नॉर्मल से या सामान्यतः कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो वो होती है कोल्ड बूटिंग। और वहीं वार्म बूटिंग की बात करें तो स्टार्ट हुए कंप्यूटर को दोबारा से स्टार्ट करना, यानी कि रीस्टार्ट करना, जब हम कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हैं तो उसे हम वार्म बूटिंग के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, बूटिंग दो प्रकार की होती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है एंड्रॉयड गूगल द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो एंड्रॉयड जो कि एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो कि हमारे मोबाइल फ़ोन में काम करता है, जो स्मार्टफोन होते हैं उसमें एंड्रॉयड ही काम करता है। जिस तरह से विंडो काम करती है कंप्यूटर में, उसी तरह से एंड्रॉयड में इंटरफेस, यानी कि जो एंड्रॉयड है एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो गूगल ने इसे लॉन्च किया था। तो गूगल ने इसे कब लॉन्च किया था? तो एंड्रॉयड को जो कि एंड्रॉयड है उसे कब लॉन्च किया गया था? तो ऑप्शन है आपके सामने 2007, 2002, 2003, 2014। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, जो एंड्रॉयड है यानी कि एंड्रॉयड सिस्टम सॉफ्टवेयर है जिसे गूगल द्वारा 2007 में प्रस्तुत किया गया था। वहीं बात करें एक किटकैट जो कि एंड्रॉयड गूगल का एक नया सिस्टम सॉफ्टवेयर है यानी कि नवीनतम प्रसंस्करण है एंड्रॉयड का, जिसे किटकैट के नाम से जानते हैं, उसे 2014 में गूगल द्वारा प्रस्तुत किया गया है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, जो एंड्रॉयड है उसे गूगल द्वारा 2007 में प्रस्तुत किया गया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, question number nine. Question number nine है, माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन हैं। Option number A Elon Musk, option number B Bill Gates और option number C Sundar Pichai और option number D Mark Zuckerberg. तो यहाँ पर मार्क जुकरबर्ग को तो आप जानते ही होंगे, ये फेसबुक के संस्थापक हैं। तो इन्होंने ही फेसबुक का निर्माण किया था, इन्हीं के द्वारा फेसबुक बनाया गया था। तो मार्क जुकरबर्ग जो कि फेसबुक के चेयरमैन है, वहीं सुंदर पिचाई की बात करें तो ये सीईओ हैं गूगल के, और जो बिल गेट्स हैं वो माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन हैं। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन हैं। चलिए अगला और अंतिम प्रश्न देख लेते हैं इस वीडियो का। एम एस वर्ड में रिबन होता है, एम एस वर्ड में रिबन क्या होता है? पेज के ऊपर होता है, यानी कि जो रिबन होता है वो कहाँ होता है? पेज के ऊपर होता है, पेज के नीचे होता है, या फॉर्मेटिंग टूल बार में होता है, या option number D tool bar में होता है। तो ये कहाँ होता है? तो चलिए रिबन के बारे में हम थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं, रिबन कहाँ होता है। तो ये एक एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट का एक पेज है जिसका ये स्क्रीनशॉट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर रिबन, आप देख सकते हैं ये रिबन है जो ऊपर का हिस्सा जिसमें सारे के सारे टूल बार होते हैं। जहाँ पर सेव बटन आप देख सकते हैं कहाँ पर होता है, प्रिंट प्रीव्यू आप कहाँ से देख सकते हैं, मेन्यू बार कहाँ होता है, टाइटल बार आप देख लीजिए, और फॉर्मेटिंग टूल बार कहाँ है, फॉर्मेटिंग स्टाइल कहाँ है, मिनिमाइज और मैक्सिमाइज और क्लोज के ये आप चिन्ह देख सकते हैं कोने में बने हुए हैं। हेल्प के लिए कहाँ पर है और स्पेशल फीचर कहाँ पर है, वर्टिकल स्क्रॉल बार, स्कॉलर बार कहाँ है, कर्सर वर्क एरिया जहाँ पर हम काम करते हैं, ये सारा जो ब्लैंक स्थान होता है ये वर्क एरिया होता है। तो एम एस वर्ड में आप डॉक्यूमेंट ऐसा ही सेम लिब्रे ऑफिस में भी होता है। तो आप इस स्क्रीनशॉट को देख सकते हैं कौन सा जो टर्म होता है वो कहाँ पर स्थित होता है। तो ऊपर का हिस्सा रिबन के नाम से उसे ही हम रिबन जानते हैं। और अगर पेज एज कहाँ पर लिख कर आते हैं, यानी कि हम किस पेज पर काम कर रहे हैं, पेज नंबर कौन सा है, तो एक साइड कोने में कोस्ट पेज लोकेशन यहाँ पर जो करंट पेज लोकेशन होता है वो दिया रहता है। तो सारे के सारे टर्म यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट स्क्रीनशॉट है, आप चाहें तो आप भी इसे ले सकते हैं।
तो हमने इम्पोर्टेंट प्रश्न देखे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। और ट्रिपल सी से रिलेटेड या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमने बहुत ही अच्छे वीडियो यहाँ पर अपलोड किए हुए हैं। अगर अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ से कुछ हेल्प ले सकते हैं, यानी कि कुछ अच्छे वीडियो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।